आकाश्वानी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार नमस्कार समाचारों के साथ मैं दीपा सिंग सबसे पहले मुख्य समाचार उपर आश्वपती जगदीब धनकड 18 सितंबर को एक दिवसी प्रवास पर जबलपूर आएंगे राश्वी परिक्षा एजिंसी द्वारा ली गई सेउक्त विश्विद्याले प्रवेश परिक्षा के परिणाम आज खोशित होंगे प्रदेश में पहली बार 24 गंटे इंदोर में खुलेंगे बासार और नेशनल यूथ एटलेटिक्स चैंपिनशिप का आयोजन 17 सितंबर से भूपाल में अब समाचार विस्तार से उपराश्टुपती जगदीब धंकर 18 सितंबर को एक दिवसी प्रवास पर जबलपूर आ रहे हैं उपराश्टुपती बनने के बाद ये उनकी प्रदेश की पहली यात्रा है उपराश्टुपती गोंटवाना स्वामराजी के शासक और 1857 की क्रांथे के वीर नायक अमर शहीद राजा शंकरशा को रगुनार शा के बलेदान दिवस पर आयोजित कारिक्रम में शामिल होंगे उपराश्टुपती जस्तिस जेयेस वर्माईस्मती व्याख्यान के साथ अन्यकारिक्रमों में भी शामिल होंगे प्रधानमंत्री नरिंडर मूदी की 17 सितंबर को शिव्पूर जिले में होने वाले कारिक्रमों की तैयारियों की समेक्षा करते हुए मोख्य मंत्री शिवरा सिंग चोहार ने कहा है कि बारिश की संभाव ना बनी हुई है इसलिए प्रधार मंत्री नरिंद्र मूदी की उपसिती में कुनू राश्य उद्यान के होने वाले कारिक्रम और कराहल में ससायता समूह की सदस्यों की समेलन की तैयारियां मौसम की मद्यनजर की जाए मोख्य मंत्री ने प्रधान मंत्री को ससायता समूह की गतिविधियों से परशित कराने के लिए सम्मूहों की उत्पादों को प्रदर्शित करने और सम्मूह के सदस्यों से समवात की विवस्था करने के भी निर्देश दिये राश्वी परिक्षा एजिंसी द्वारा ली गई सेयुंक्त विश्विद्याले प्रवेश परिक्षा के परिनाम आज राद दस पजी खोशित के जाएंगे ये चानकारी विश्विद्याले अनुदान आयोक के अधिक्ष प्रोफेसर एम जगदेश कुमार ने दी परिनामों की घोशना की जाएगी ये परिक्षा देश के 269 और विदेशों में 9 शहरों में 15 जुलाई से 3 अगस के बीच 6 चरणों में आयोजित की गई थी केंडरी विश्विद्याले के सनातक पाठिक्रमों के लिए हुई इस परिक्षा में 14,90,000 प्रत्याशियों ने पंजे करन कराया था मद्रप्रदेश विदान्जभा का सत्र आज तीसरे दिन ही समाप्त हो गया ये सत्र पांच दिनों का था आज सरकार ने 9590 करोड रुपे से अधिक के अनुपूरग बजट को पारित करा लिया इसके अलावा मद्रप्रदेश काष्ट विनेमन, तेंदू पत्ता व्यापार, वेट अधिनियम, नगर पालेक विधी, मद्रप्रदेश नगर पालेक दुदी संशोधन, निजी विश्विद्याले स्थापना और संचालन, सिविल न्यायले, मद्रप्रदेश की भेच चड़कया था। समचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। सभी संस्थानों और प्रतिश्थानों में CCTV क्यामरा लगा कर 30 सिनों तक इसके रेकॉर्दिंग रखना अनिवारे होगा। रतलाम महापौर, प्रलात पतेल ने खोशना की है कि सफायों में श्रेष्ट वार्ड वाले करमचारियों को टीटी नकर स्टेडियम में किया जा रहा है। इसमें 21 राज और केंदर शासित प्रदीशों के लगबग 600 खिलाडी भाग लेंगे। गौर्दलब है कि इस चैंपेंशिप में प्रदर्शन के आधार पर अगले साल 1-4 मार्ज तक कुवैट में होने बाले इशियन एथलेटिक्स चैंपेंशिप के लिए भारती दल का चैन किया जाएगा। अपको समाचार सिंख शेप में इंदर की और द्योगिक प्रसिक्षन संस्थान आईटाई परिसर में रोजकार मेले का आयोजन किया गया। इसमें 296 युवाओं का विमिन प्रतिष्ठित कंपनियों में चैन किया गया है। मनसौर जिले में 20 सितंबर को सुबह 11 बजे सैनिक कल्याण कारेले में सैनिक समेलन आयोजन किया जाएगा। रतनाम कलेक्टर ने जिले में संचालित पेट्रूल और दीजल पंपों पर मोलभूत से विधायें उपलब्द कराने के आदेश दिये हैं। इस बुलिटन में इतना ही दीजे इजासत नमस्कार।